हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? आई होप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good morning to all the students. जैसे कि आपको पता है कि हम मई महीने के topic wise current affair start कर चुके हैं और बहुत से टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं। तो हमारा आज का जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग और एग्रीमेंट्स जो कि मई के महीने में साइन किए गए हैं। तो यार आपको पता है कि ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। टोटल पंद्रह क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना है ताकि आपको एग्जाम के अंदर ऑप्शंस देख के कम से कम आपको ये याद आ जाए कि यार आंसर क्या था। अगर आपने एक बार वीडियो सारा सुना होगा तो आपको कोई भी प्रॉब्लम जो है वो नहीं आएगी। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जो है वो आपने जरूर देखना है। बट सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को। आप गूगल प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। फिर आप अपनी ईमेल आईडी के थ्रू इसको लॉगिन कर लें। देन क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके आप इसको एक साल के लिए, दो साल के लिए जो है वो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और इसका प्राइस यार बहुत ही कम है। एक बार आप भी देखेंगे तो हम बहुत ही कम प्राइस पे इसको आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि हम आपको प्रोवाइड क्या कर रहे हैं इसके अंदर। आपको मिलेंगे daily current affairs, weekly current affairs और इसमें आपको मिलेंगे मंथली current affairs. तो डेली आपका रिवाइज हो जाएगा। डेली में आपको एक पीडीएफ मिल जाएगी और साथ ही साथ आपको मिलेगा क्विज, ताकि आप डेली इस क्विज को अटेम्प्ट कर सको और देख सको यार कि कितने करंट अफेयर जो हैं वो उसमें हम रिटेन कर सकते हैं, अपने दिमाग में रख सकते हैं। ऐसे ही आपको साप्ताहिक करंट अफेयर मिलेंगे, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो साप्ताहिक करंट अफेयर में भी आपको टॉप सिक्सटी करंट अफेयर्स मिल जाएंगे पर्टिकुलरली उसी हफ्ते के। इसमें आपको क्विज मिल जाएगा, डिटेल करंट अफेयर की पीडीएफ भी मिल जाएगी वीकली, ताकि आप उसको दोबारा दोबारा रिवाइज कर सको। फिर मंथली में आपको डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक वाइज जो है वो करंट अफेयर्स मिलेंगे और आपको कई कैटेगरीज में मिलेंगे। लेकिन इसमें आपको टॉप हंड्रेड, जैसे यहाँ पे टॉप सिक्सटी है वीकली, वैसे यहाँ पे टॉप हंड्रेड करंट अफेयर्स भी मिलेंगे ताकि आप फटाफट अपने एग्जाम से पहले उसको रिवाइज कर सको। तो ये तो हो गया डेली, वीकली और मंथली। इसके बिना हम क्या प्रोवाइड कर रहे हैं? इसके बिना मिलेंगे आपको स्पेशल करंट अफेयर। स्पेशल का मतलब है जैसे कि कोई बैंकिंग का एग्जाम है तो बैंकिंग के लिए हम अलग से करंट अफेयर्स कवर करते हैं। तो इसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी का सेशन सबसे अलग से लिया जाता है, जिसमें हम आपको क्विज प्रोवाइड करेंगे, जिसमें आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। आपको बैंकिंग के रिलेटेड पीडीएफ में मिलेंगी। और हम special exam oriented current affair भी आपको प्रोवाइड करेंगे, जैसे कोई एसबीआई क्लर्क का मेंस का एग्जामिनेशन है जैसे, तो उसमें आपको ये current affair SBI clerk mains के लिए मिल जाएंगे। ऐसी कोई और एग्जाम आता है उसके लिए भी हम आपको प्रोवाइड करेंगे, जो नेशनल लेवल का एक बड़ा एग्जाम होगा, स्पेशली बैंकिंग से रिलेटेड। और अगर आप किसी पर्टिकुलर स्टेट की तैयारी कर रहे हैं तो आपको स्टेट करंट अफेयर्स जो हैं यहाँ से मिल जाएंगे। और खास बात क्या है कि हम हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी को कवर कर रहे हैं, तो स्टेट स्पेसिफिक आपको जीके यहाँ से मिल जाएगी।
टॉपिक वाइज कंटेंट मिलेगा। मान लो आपको किसी एग्जाम के लिए सिर्फ अवार्ड्स रिवाइज करने हैं, आपको अपॉइंटमेंट्स रिवाइज करनी है, आपने स्पोर्ट्स वाला रिवाइज करना है, डिफेंस वाला रिवाइज करना है, गवर्नमेंट स्कीम्स रिवाइज करनी है, तो आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर यहाँ से मिल जाएंगे। पर्टिकुलरली हर मंथ हम उसको बनाते हैं। जैसे यहाँ पे देख रहे हो नेशनल अफेयर जैन से लेकर दिसंबर तक अपडेट कर दिया गया है इसमें। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। ये 2022 का है, लेकिन 2023 में आपको मंथ वाइज मिल जाएगा। जब पूरा एक साल कंप्लीट हो जाएगा तो पूरे साल का भी आपको मिल जाएगा। लेकिन ये सारी चीज़ें कोई अलग अलग परचेज करने की जरूरत नहीं है, सारी चीज़ें आपको एक ही पीडीएफ के अंदर जो है वो मिलेंगी, एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर आपको सारी चीज़ें जो हैं वो मिल जाएंगी। तो फटाफट आप अपनी प्रेपरेशन के लिए AffairsCloud के साथ जुड़ें, उसकी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। डाउनलोड आपको पता है कि किस तरह से करना है। गूगल प्ले स्टोर पे जाएं, करियर्स क्लाउड एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और क्रैक करंट अफेयर्स के ऊपर आप करंट अफेयर्स को एक साल के लिए और दो साल के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं। यार प्राइस बहुत ही कम है, लेकिन उसके ऊपर भी आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा अगर A S H one zero code को आप यूज़ करोगे। अगर आपकी किसी भी तरह की कोई क्वेरी है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate affairs cloud dot com या इस नंबर पे आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। आपकी हर क्वेरी का जवाब जो है वो दिया जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं मई महीने के टॉपिक वाइज करंट अफेयर, जिसमें हमारा आज का टॉपिक था memorandum of understandings and agreements और पंद्रह क्वेश्चन टोटल डिस्कस करेंगे। और पहला क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री का directorate of defence research and development जो डिपार्टमेंट है और साथ में हमारा इंडिया का council of scientific and industrial research है, उसने एग्रीमेंट साइन किया, एक MoU साइन किया है कि हम इंडस्ट्रियल रिसर्च के ऊपर काम करेंगे और हम इकट्ठे मिलके कई तरह की रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर काम करेंगे और वो अलग अलग सेक्टर होगा। जैसे कि आप कह सकते हो कि वो पेट्रोकेमिकल्स के ऊपर भी होगा, वो मेटल्स एंड मटेरियल्स के ऊपर होगा, वो ओशन साइंस के ऊपर होगा, वो एनवायरनमेंट होगा, इकोलॉजी होगा, एरोस्पेस भी साथ में होगा, इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन होगी और ये डिपार्टमेंट है इसराइल का। आंसर क्या होगा? चार होगा। तो इसका मतलब जो council of scientific and industrial research है, जिसको हम सी एस I R के नाम से जानते हैं, जो कि ministry of science and technology का हिस्सा है, और साथ में directorate of defence research and development जो कि ministry of defence of state of Israel का हिस्सा है, दोनों के बीच में यह एग्रीमेंट साइन हुआ है कि हम कई एरियाज के अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेंगे जो कि टेक्नोलॉजी बेस्ड होगा। और एरियाज मैं काफी सारे आपको बता चुका हूं, तो इन एरियाज के ऊपर जो है रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर दोनों कंट्रीज आपस में काम करेंगी। तो आपने इसमें कीवर्ड याद रखना है कि इंडस्ट्रियल रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए कॉपरेशन कौन सी कंट्री के लिए साथ साइन हुआ है, इसराइल के साथ। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सा इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, मतलब कौन सा आईआईटी है जिसने रिसेंटली एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है इंडियन आर्मी का मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज, जो आप कह सकते हो कि एक ऑर्गेनाइजेशन है कि वो कन्वर्ट करना चाहते हैं इंडियन आर्मी के स्टेशंस और कंटोनमेंट्स को कार्बन न्यूट्रल कैंपसेस। तो यार मतलब बहुत ही अच्छी बात है कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली वो कैंपसेस बनाना चाहते हैं जिसमें कोई भी एनवायरनमेंट को नुकसान ना हो, और इसमें वो कौन से आईआईटी की मदद लेंगे।
और ये लेंगे आईआईटी कानपुर की। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? दो होगा। तो इसका मतलब इंडियन आर्मी का जो मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज है, जो कि कहाँ पे स्थित है, झांसी के अंदर स्थित है, उत्तर प्रदेश में स्थित है, उसने एक एमओयू साइन किया है आईआईटी कानपुर के साथ कि भाई अपनी एक्सपर्टीज दो, हम अपने इंडियन आर्मी के जो स्टेशन और कंटोनमेंट्स हैं उनको कार्बन न्यूट्रल कैंपसेस में कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है, सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस के ऊपर हम फोकस कर रहे हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को हमने अचीव करना है 2030 तक, 17 गोल्स हैं, तो उसमें से एनवायरनमेंट तो सबसे बड़ा है, जो कि आप देख भी रहे हो कि नेचुरल आपदा जो है वो चल रही है सभी एरियाज में, तो इसलिए इससे बचना बहुत जरूरी है। तो आईआईटी कानपुर की मदद से जो है ये स्टेशन और कंटोनमेंट्स को कार्बन न्यूट्रल कैंपसेस में कन्वर्ट किया जाएगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी कंपनी है रिसेंटली जो कि ministry of housing and urban affairs के साथ एक एग्रीमेंट करती है कि आपको टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे ताकि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के ऊपर काम हो सके और जो यूज्ड वाटर मैनेजमेंट है उसके ऊपर काम हो सके, और ये स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 के तहत किया जाएगा। और ये साइन हुआ है rail India technical and economic services limited के साथ। तो आंसर क्या होगा? तीन होगा। तो एक तो हो गया ministry of housing and urban affairs जो कि एक एमओयू साइन करते हैं राइट्स के साथ, इसको आप शॉर्ट में भी याद रख सकते हो। राइट्स का मतलब है rail India technical and economic services limited. तो टेक्निकल असिस्टेंस दी जाएगी सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को लेके और यूज्ड वाटर मैनेजमेंट को लेके। तो जो टेक्निकल सपोर्ट वाला एग्रीमेंट है ये तीन साल के लिए बेसिकली साइन किया गया है स्वच्छ भारत मिशन के तहत, और एमओयू का मेन फोकस यही रहेगा कि हमने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और यूज्ड वाटर मैनेजमेंट के ऊपर काम करना है, स्पेशली उन एरियाज में जिनकी पॉपुलेशन एक लाख से कम है, जिनकी पॉपुलेशन एक लाख से कम है वहां पे इजी भी है। तो इस जो ये मिशन है हमारा, आप कह सकते हो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का या यूज्ड वाटर मैनेजमेंट का, इसके तहत जो ये ऑर्गेनाइजेशन है rail India technical economic services limited, ये अलग अलग तरह के डाटा प्रोवाइड करेगी ministry of housing and urban affairs को, टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे कि किस तरह से हम इन एरियाज में वेस्ट वाटर मैनेजमेंट के ऊपर काम कर सकते हैं। ये सीवेज को लेके जो है पूरा का पूरा सिस्टम बना के देंगे कि किस तरह से हम चेक कर सकते हैं कि कितना सॉलिड वेस्ट जो है वो आ रहा है, किस तरह से उसको मैनेज किया जा सकता है और किस तरह से पानी को दोबारा से रीयूज करने के लिए हम काम कर सकते हैं या पानी को मैनेज कर सकते हैं। तो इससे वाटर सिक्योरिटी भी जो है वो इंडिया की इंप्रूव होगी। उस कंपनी का नाम बताना है रिसेंटली जिसने एक एमओयू साइन किया है MJ control system private limited के साथ, ताकि हम इलेक्ट्रोमैकेनिकल बॉलार्ड्स को बना सकें और उसको डेवलप कर सकें। और ये इलेक्ट्रोमैकेनिकल बॉलार्ड्स बेसिकली होता क्या है, जैसे आपने देखा होगा कि ऐसे अगर हम कुछ डंडियां लगा दें लोहे की बनी हुई तो उसको हम बोलार्ड्स कह सकते हैं। मतलब सिंपल कह सकते हो कि जैसे ये आपकी पूरी रोड है और इसके ऊपर आप चल रहे हो, तो यहाँ पे हमने कुछ जो है वो इस तरह के लोहे के हमने बड़े-बड़े जो हैं वो खंबे लगा दिए हैं। तो इसका मतलब होगा कि अगर कोई गाड़ी यहाँ से आ रही है तो ये बीच में लगे होंगे, जिसके कारण जो है वो आप इसको क्रॉस नहीं कर पाओगे।
तो ये एग्रीमेंट हुआ है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ। आंसर क्या होगा? चार होगा। तो इलेक्ट्रोमैकेनिकल बोलार्ड्स जो है वो बनाने हैं, ये डिफेंस सिस्टम के लिए भी बनाने हैं, ये होमलैंड सिक्योरिटी के लिए भी बनाने हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस भी इसको यूज करेंगे और एक्सपोर्ट भी हम करेंगे इसको। और बोलार्ड्स का मेन फंक्शन जो है वो हैवी व्हीकल्स को रोकना है। बेसिकली किसी तरह से हम हैवी व्हीकल्स को, जो अनऑथराइज्ड एंट्री है हैवी व्हीकल्स की, उसको रोक सकें। तो बोलार्ड्स को मतलब इस तरह से डिजाइन किया जाएगा कि कोई भी एक्सप्लोसिव डिवाइस भी होगी उससे भी ये टूटेगा नहीं, कोई व्हीकल्स होंगे जो इससे आगे टकराएगा, चाहे वो 80 से 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आ रहा हो तब भी ये नहीं टूटेगा, मतलब इतनी मजबूती से इसको बनाया जाएगा, तो इसको हम रोक सकते हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी मिनिस्ट्री है रिसेंटली जिसने एक एग्रीमेंट साइन किया है Japan international cooperation agency JICA के साथ, ताकि हम स्टेशन एरिया डेवलपमेंट जो है वो कर सकें Mumbai Ahmedabad high speed rail project के अंतर्गत। तो आपको बताइए मुंबई से अहमदाबाद के बीच में जनरली 12 स्टेशंस का निर्माण जो है वो किया जा रहा है, उसमें से चार स्टेशंस को बहुत ही बेहतर से इंप्रूव करने के लिए, उस एरियाज को बेहतर, उन टाउन्स को बेहतर इंप्रूव करने के लिए ये एग्रीमेंट किया गया है। तो ये एमओयू किया गया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज का और ministry of housing and urban affairs का। तो आंसर क्या होगा इसका? दो एंड तीन। तो ये ट्राईपार्टाइट पैक्ट है, मतलब तीन ऑर्गेनाइजेशंस का पैक्ट है। इसमें एक तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज इन्वॉल्व है, ministry of housing and urban affairs involve है और एक जीका एजेंसी इन्वॉल्व है, जापान इंटरनेशनल कॉपरेशन एजेंसी। तो इसमें टोटल जो है वो बारह स्टेशन जो है वो रूट में हैं, लेकिन चार स्टेशन को डेवलप किया जाएगा। एक तो साबरमती है, इसमें साबरमती हमारा जो है वो गुजरात वाला हो गया, सूरत जो है वो गुजरात में हो गया, एक विरार एरिया हो गया जो कि महाराष्ट्र का है, और एक थाने हो गया, ये भी कहाँ पे, महाराष्ट्र में। तो चार एरियाज को डेवलप जो है वो यहाँ पे किया जाएगा और ये ब्राउन फील्ड डेवलपमेंट के बेसिस पे किया जाएगा। लेकिन जो तीन एरिया हैं सूरत, विरार और थाने, ये ग्रीन फील्ड के बेसिस पे साबरमती को ब्राउन फील्ड के माध्यम से किया जाएगा। तो प्रोजेक्ट स्मार्ट आपको पता होना चाहिए। प्रोजेक्ट स्मार्ट जो है उसका मेन मकसद यही है कि मुंबई अहमदाबाद जो हाई स्पीड रेलवे स्टेशन हैं उनको बेहतर बनाया जा सके, ताकि उसमें जो ट्रेवल करेंगे लोग उनको ईजिली जो है ये चीज़ें अवेलेबल हों, वहाँ एक दूसरी जगह पे ट्रेवल कर सकें। खास करके जो बिजनेसेस हैं, जो बिजनेसमैन हैं, वो एक जगह से दूसरी जगह से आसानी से ट्रेवल कर सकें। कौन से गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं या कंपनी से रिसेंटली एक एग्रीमेंट साइन करते हैं confederation of all India traders के साथ, ताकि लॉजिस्टिक सर्विसेज मिल सके, मतलब सामान को इधर उधर भेजने में कोई भी प्रॉब्लम जो है वो ना आए। तो एक तो है इंडिया पोस्ट, एक है तृप्ता टेक्नोलॉजीज प्राइवेट लिमिटेड। तो आंसर क्या होगा? बोथ वन एंड टू। तो एमओयू साइन हुआ है तीन ऑर्गेनाइजेशंस, एक तो इंडिया पोस्ट है, एक हमारे पास तृप्ता टेक्नोलॉजीज है और एक हमारे पास स्टेट है। इसका मतलब है confederation of all India traders. तो ये एमओयू साइन किया गया स्पेशली देवू सिंह चौहान की मदद से, जो कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं फॉर कम्युनिकेशन। और इस एग्रीमेंट के तहत क्या होगा कि तीनों ऑर्गेनाइजेशन जो हैं वो शिपिंग के अंदर जो है वो नई टेक्नोलॉजी लेके आएंगे, लास्ट माइल डिलीवरी, मतलब हर जगह पे डिलीवरी जो है वो अवेलेबल हो, हर जगह पे चीज पहुंच सके, उसको श्योरिटी प्रोवाइड करेंगे। स्पेशली जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, जो छोटे बिजनेसमैन है, वो अपना सामान आसानी से दूसरी जगह पे बेच सकें, तो उसके लिए ये तीनों ऑर्गेनाइजेशन जो है वो काम करेंगे। पीटीसी इंडिया लिमिटेड ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है ब्रुकफील्ड रिन्यूएबल एनर्जी के साथ, ताकि 100 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट जो है वो बेसिकली लगाया जा सके। कहां पे लगाया जाएगा? राजस्थान के अंदर। तो आंसर क्या होगा इसका? दो होगा। तो पीटीसी इंडिया लिमिटेड, जिसको हम power trading corporation of India limited भी कहते हैं, तो उन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है, एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है ब्रुकफील्ड रिन्यूएबल के साथ, ताकि 100 मेगावाट का एक सोलर पावर जो है लॉन्ग टर्म बेसिस पे लगाया जा सके। ब्रुकफील्ड रिन्यूएबल जो है वो 400 मेगावाट का जो है वो सोलर पावर प्रोजेक्ट ऑलरेडी काम कर रहे हैं ये बीकानेर सोलर पार्क के अंदर राजस्थान में। तो एमओयू के अंदर जो है ये साइन किया गया कि 100 मेगावाट का लगाया जाएगा, लेकिन इसकी कैपेसिटी 200 मेगावाट तक जो है वो बढ़ाई जा सकती है, और ये दोनों पार्टीज की एग्रीमेंट से जो है इनकी कैपेसिटी को बढ़ाया जा सकता है। और इस एग्रीमेंट के तहत पीटीसी इंडिया ने श्योरिटी दी है ब्रुकफील्ड रिन्यूएबल्स को कि आपको टैरिफ को लेकर कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपको सही तरीके से हम पर यूनिट के बेसिस पे पैसा जो है वो प्रोवाइड करेंगे। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। उस स्टेट गवर्नमेंट का नाम बताना है रिसेंटली जो एक एग्रीमेंट साइन करते हैं ministry of port shipping and waterways के साथ, ताकि एक riverine based tourist tourism circuit या टूरिस्ट सर्किट बनाया जा सके ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर। मतलब कुछ जगहों को आपस में कनेक्ट किया जा सके ब्रह्मपुत्रा रिवर के अंदर, ताकि हम वहां पे एक ऐसा शिप चला सकें जिसमें ट्रेवल करके हम इन सातों जगह के दर्शन जो है वो एक साथ करवा सकें। और आपको पता है ब्रह्मपुत्रा रिवर मतलब अरुणाचल प्रदेश की बात होगी या फिर असम की बात होगी, दो ही स्टेट्स में ब्रह्मपुत्रा इंडिया में ट्रेवल करती है। तो ये स्टेट है हमारे पास असम। आंसर क्या होगा? चार होगा। तो असम गवर्नमेंट ने ये एग्रीमेंट साइन किया है किसके साथ? मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स के साथ, शिपिंग और वाटरवेज के साथ, कि एक टूरिस्ट सर्किट जो है वो बनाया जा सके, जिसमें ये टूरिस्ट सेक्टर जो बनाया जाएगा या पूरा सर्किट बनाया जाएगा ये सागर माला प्रोजेक्ट के अंतर्गत बनाया जाएगा, जिसमें सात हिस्टोरिक साइट्स को आपस में कनेक्ट किया जाएगा, जिसमें सबसे फेमस कौन सा है? कामाख्या टेम्पल है असम के अंदर। फिर उसके बाद पांडुनाथ का टेम्पल है असम के अंदर, फिर हमारे पास दोल गोविंदा है, हमारे पास चक्रेश्वर टेम्पल है, ये सब गुवाहाटी असम के अंदर है, तो इनको आपस में कनेक्ट किया जाएगा। तो एमओयू स्पेशली साइन किया गया है inland waterways authority of India की मदद से, ताकि इसको बहुत ही बेहतर तरीके से हम इस सर्किट को डेवलप कर सके। तो सात हिस्टोरिक जगह को असम के अंदर स्पेशली कनेक्ट किया जाएगा। कौन सी कंट्री है रिसेंटली जो कि एक लेटर ऑफ इंटेंट साइन करती है इंडिया के साथ, और ये इंडिया के एक Indian Institute of Technology Madras के साथ टाई अप करते हैं ताकि हम एक सेंटर ऑफ वाटर टेक्नोलॉजी बना सकें। और ये कंट्री फिर से यहाँ पे कौन सा होगा? इसराइल होगा। अब देखो आईआईटी मद्रास की मदद से एक जो है वो सेंटर ऑफ वाटर टेक्नोलॉजी बनाया जाएगा। ये बेसिकली आईआईटी मद्रास की कैंपस के अंदर ही इसको बनाया जाएगा। इसराइल की इसमें एक्सपर्टीज होगी, आईआईटी मद्रास की एक्सपर्टीज होगी। इसका मेन मकसद यही होगा कि हम बेस्ट टेक्नोलॉजी लेके आ सकें इंडियन रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग, ताकि हम पानी को बचा सकें, हम पानी को रीयूज कर सकें, हम पानी को सेफ तरीके से जो है वो किस तरह से यूज कर सकते हैं उसके बारे में जान सकें, हम हर घर तक जो है वो पानी पहुंचा सकें सही मात्रा में और पीने योग्य पानी पहुंचा सकें। इसलिए ये एग्रीमेंट जो है वो स्पेशली साइन किया गया। तो आपने याद रखना है, एक centre of water technology Indo Israel project के तहत आईआईटी मद्रास में बनाया जाएगा और आईआईटी मद्रास की भी इसमें एक्सपर्टीज ली जाएगी। कौन सी कंट्री है रिसेंटली जिसने एक एग्रीमेंट साइन किया है इंडिया के साथ ताकि दो high impact community development projects का निर्माण हो सके, और इसमें जो पैसा है वो कौन देगा? इंडिया देगा। मतलब इंडिया जो है वो ग्रांट दे रहा है, लोन भी नहीं दे रहा, ग्रांट दे रहा है। और ये प्रोजेक्ट बनाए जाएंगे कहां पे? नेपाल के अंदर। तो आंसर क्या होगा? दो होगा। तो दो प्रोजेक्ट्स हैं। एक प्रोजेक्ट का नाम है मालागिरी, मालागिरी शांति जोग आश्रम बनाया जाएगा नेपाल के अंदर, और एक जो है वो केदार ज्योतिपुंज मल्टीपल कैंपस बनाया जाएगा दोती डिस्ट्रिक्ट नेपाल के अंदर। और ये दोनों प्रोजेक्ट जो हैं, जिसमें से एक हेल्थ केयर को लेके है, एक एजुकेशन से लेके हैं, ये डेवलप किए जाएंगे टोटल 80.33 मिलियन नेपालीज रुपी से। और ये पूरा पैसा जो है वो कौन प्रोवाइड करेगा? इंडिया प्रोवाइड करेगा, इंडियन असिस्टेंट से इन दोनों प्रोजेक्ट्स को तैयार किया जाएगा। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है रिसेंटली जिसने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है इन्फोसिस लिमिटेड के साथ और national association of software services and company मतलब नासकॉम के साथ, ताकि स्किल्स को बढ़ाया जा सके। और स्किल्स को बढ़ाने का मकसद भी ये है कि उनको हम किसी तरह का काम दे सकें, जो कि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं वहां पे जो बच्चे हैं उनको अच्छे तरीके से स्किल्स देके फ्यूचर रेडी बनाया जा सके। और ये एग्रीमेंट स्पेशली साइन हुआ है ओडिशा का। आंसर क्या होगा? एक होगा। तो ओडिशा का ये इन्फोसिस लिमिटेड और नासकॉम के साथ एग्रीमेंट साइन हुआ है ताकि जो स्टूडेंट्स हायर एजुकेशन ले रहे हैं उनको हम अच्छी तरीके से नौकरी दिला सकें। और इन्फोसिस का ऑलरेडी टारगेट है ESG, उन्होंने कहा था विजन 2030। तो इसके अंदर जो इन्वायरमेंटल सोशल गवर्नेंस 2030 का इनका मकसद था, उसमें था कि हम जो हायर एजुकेशन के बच्चे हैं उनको डिजिटल स्किल प्रदान कर सकें, खास करके 10 मिलियन लोग इंडिया में ट्रेन कर दिए जाएंगे 2025 तक डिजिटल स्किल्स देके, और उनको रिक्रूटमेंट के लिए जो है वो हम जो है वो रिक्रूट करेंगे। उसके बाद जो है वो इनको इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड प्रोग्राम के तहत जो है वो लिया जाएगा। तो मतलब 10 मिलियन लोगों को तैयार करना है 2025 तक, और इन्फोसिस उसके ऊपर काम कर रहा है कि मैक्सिमम को इन्फोसिस ही जो है वो रिक्रूट करेगा।
कौन सी स्टेट और यूनियन टेरिटरी है रिसेंटली जिसने एक एमओयू साइन किया है Larsen and Toubro engineering limited के साथ, ताकि हम टूरिस्ट स्पोर्ट्स जो है वो डेवलप कर सकें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के स्वदेश दर्शन स्कीम के तहत। और ये दो एरियाज को डेवलप करेगा एल एंड टी, एक तो पुडुचेरी एरिया होगा और दूसरा कौन सा होगा, कराईकल होगा। तो अपने दोनों याद रखने, यहाँ पे ऑप्शन पुडुचेरी है, आप देख सकते हो। तो आंसर क्या होगा, चार होगा। तो इन रीजन्स को डेवलप किया जाएगा, टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाया जाएगा स्वदेश दर्शन स्कीम 2.0 के तहत। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने specially L and T engineering limited को ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का काम दिया है कि किस तरह से पुडुचेरी और कराईकल को हम बेहतर टूरिस्ट डेस्टिनेशन बना सकते हैं। और स्वदेश दर्शन स्कीम 2.0 जो है वो एक सेंटर सेक्टर स्कीम है और ये जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म का एक हिस्सा है। कौन सी स्टेटमेंट सही है अगर रिसेंटली मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग देखें जो कि गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु ने साइन किए हैं मई 2023 में, तो अगर पढ़ लेते हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट से इसमें, तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने जो है वो छह मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किए हैं कई इंस्टीट्यूशन और कंपनीज के साथ जो कि सिंगापुर बेस्ड कंपनीज और इंस्टीट्यूशंस हैं, ताकि इन्वेस्टमेंट तमिलनाडु के अंदर बढ़ाई जा सके। Tamil Nadu investor first port call जो कि सिंगापुर के अंदर हुई थी, तो उसके अंदर ये एग्रीमेंट जो है वो स्पेशली किए गए हैं। तो ये स्टेटमेंट तो यार बिल्कुल सही है कि छह एमओयू साइन हुए, एज सच आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। गाइडेंस तमिलनाडु जो है वो एक एग्रीमेंट साइन करते हैं हाईपी इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड के साथ, ताकि हम इलेक्ट्रॉनिक स्पेयर पार्ट्स मिलकर बना सके और 312 करोड़ की इन्वेस्टमेंट जो है वो तमिलनाडु के अंदर होगी। इससे कई लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, कई लोगों को काम मिलेगा, लगभग 700 से लेकर 1000 लोग जो हैं वो इसमें काम के लिए लगाए जाएंगे। ये बात भी बिल्कुल सही है। तीसरी स्टेटमेंट है कि state industries promotion corporation of Tamil Nadu limited ने एक एग्रीमेंट साइन किया है सिंगापुर इंडिया पार्टनरशिप ऑफिस के साथ, ताकि दोनों आपस में कॉपरेशन कर सके और मैक्सिमम टू मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट जो है वो तमिलनाडु के अंदर जो है वो करवाई जा सके। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि तमिलनाडु के अंदर जो है वो ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट होगी, जिससे एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ेगी और साथ में तमिलनाडु जो ग्रोथ का इन्होंने एक रखा हुआ है टारगेट 2030 तक वो अचीव कर सकते हैं। ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या होगा, ऑल ए बी सी, चार जो है वो इसका आंसर होगा। और तमिलनाडु स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन जो है उसने एक एमओयू साइन किया है information technology equipment education services के साथ, ताकि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और स्किल डेवलपमेंट के ऊपर हम काम कर सकें। दोनों जो कंट्रीज हैं, साथ में सिंगापुर की ऑर्गेनाइजेशंस होगी या तमिलनाडु स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन हो गया, तो दोनों आपस में टेक्नोलॉजी शेयर का एग्रीमेंट कर चुके हैं ताकि हम बेहतरीन टेक्नोलॉजी सिंगापुर से इंडिया में लेके आ सकें। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। 25 मई 2023 तक कौन सी स्टेट जो है वो एग्रीमेंट नहीं साइन करती है यूनियन गवर्नमेंट के साथ ताकि डिजिटल क्रॉप सर्वे के अंदर हिस्सा लिया जा सके? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट में शामिल करना है इसको। तो छह स्टेट्स के साथ ये एग्रीमेंट हुआ है। कौन कौन सी स्टेट्स हैं? असम है उसमें, गुजरात है, ओडिशा है, मध्य प्रदेश है उसमें, राजस्थान है और उत्तर प्रदेश है। तो इन छह स्टेट्स के साथ साइन हुआ है। तो आप देख सकते हो इसमें स्टेट्स कौन कौन सी हैं। राजस्थान हो गया बड़ी स्टेट है, यूपी बड़ी स्टेट है, मध्य प्रदेश एक बड़ी स्टेट है, उड़ीसा बड़ी स्टेट है, गुजरात है ही इसमें, और एक नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट शामिल है, असम शामिल है। और इसमें जो नहीं शामिल है वो बिहार नहीं है। तो छह स्टेट्स के साथ सेंट्रल गवर्नमेंट का ये एग्रीमेंट हुआ है। स्पेशली एक नेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी स्टेट एग्रीकल्चर सेक्रेटरीज की, स्टेट रेवेन्यू सेक्रेटरीज की, ताकि डिजिटल क्रॉप सर्वे के अंदर हिस्सा लिया जा सके। स्टेट गवर्नमेंट जो है वो डिजिटल क्रॉप सर्वे किया करें ताकि बेहतरीन सर्वे से हम एक तो क्रॉप को अच्छी तरीके से जान सकते हैं कि कितना नुकसान हुआ है, कोई हमने सब्सिडी देनी है या कुछ भी प्रोवाइड करना है, एमएसपी देना है, तो सारी चीजों में जो है वो हमें हेल्प मिल सकती है अगर हम डिजिटल क्रॉप सर्वे के ऊपर फोकस करते हैं। तो डिजिटल क्रॉप सर्वे एक गवर्नमेंट का एग्रीस्टैक या आप कह सकते हो कि इंडिया डिजिटल इकोसिस्टम के अंतर्गत एक प्रोग्राम है जिसमें हम एग्रीकल्चर को डिजिटल करने के बारे में बात कर रहे हैं और ये 2020 से प्रोजेक्ट चल रहा है जिसमें हम ऑन टाइम और ट्रांसपेरेंट तरीके से जो है वो क्रॉप्स का सर्वे कर सकते हैं। तो छह गवर्नमेंट, छह स्टेट गवर्नमेंट्स ने सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ ये एग्रीमेंट कर लिया है। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने रिसेंटली एक MoU साइन किया है गोवा गवर्नमेंट के साथ ताकि टूरिज्म को बढ़ा सकें? तो गोवा में आपको पता ही है वैसे टूरिज्म बहुत ज़्यादा है और ये एग्रीमेंट हुआ है उत्तराखंड के साथ। उत्तराखंड में भी ट्रैवल जो है वो बहुत ज़्यादा करते हैं लोग, बहुत ज़्यादा टूरिज्म है उत्तराखंड के अंदर। तो दोनों ही स्टेट्स ने एग्रीमेंट किया है ताकि हम टूरिज्म सेक्टर को आगे बढ़ा सकें। तो एक ऐसे प्रोग्राम का निर्माण करेंगे कि दोनों स्टेट्स में ट्रैवलर्स को बढ़ाया जा सके, जो एक स्टेट में जा रहा है वो दूसरे स्टेट्स के ऑफर दिए जाएं उनको जाने के लिए, ताकि हम दोनों स्टेट्स में जो है बेहतरीन टूरिज्म को डेवलप कर सकें। तो सिंपल है, गोवा और उत्तराखंड के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है ताकि टूरिज्म को बढ़ाया जा सके।
तो ये थे हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट current affair. I think video आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें। आप हमारे हर प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन है, टेलीग्राम चैनल है, लेकिन हर नोटिफिकेशन आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ, वहाँ से ज्वाइन करें। Thank you guys, take care and bye bye.